नमस्कार में पृतिक शौर आप देख रहे हैं इंडिया 24 इंटू 7 लाइफ टीवी सीधा रुख करते हैं प्रदेश की एहम खबरों की ओर उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्रियों प्रकास राजभर के बेटे अर्विन राजभर का एक वीडियो सामने आया है जिसमें अर्विन भाजभर की नाराज कारेकरताओं से माफी मांग रहे हैं वो भी घुटनों पर बैट कर वीडियो में प्रदेश के डिप्टी सीयम ब्रजेस पाठक भी हैं वो ब्रजेस पाठक राजभर का हाथ पकड़ कर माफी मंगवा रहे हैं कारेकरताओं के सामने जुख कर आशिरवाद लेने को कह रहे हैं कुछ महिने पहले तक उन प्रकास राजभर विपक्ष में थे बीदे विधान सभाचुनाओं के दौरान उन्होंने भाजपा नेताओं को अपशब्द कहे थे अब उनकी पार्टी सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी एंडिये गडबंधन का हिस्सा हो गई है साख चुनाओं लड़ेंगे और लेकिट पुरानी कथनी और करणी इतनी आसानी से तो पीछान नहीं छोड़ती है उनके बयाँ से कुछ भाजपा कारेकरता नारास थे मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी सीयम ब्रजेस पाठक ने अर्विन राजपर और भाजपा कारेकरताओं पधाधिकारियों के बीच मद्य इस्थता की मौ में हुई इस बैठक में डिप्टी सीयम ने अर्विन राजपर को मज से उठाया और उनसे माफी माँगने के लिए कहा वाइरल हो रहे वीडियो में ब्रजेस पाठक अर्विन राजपर से कहते हैं कि आधा जुको फिर मुह भी नीचे जुकाओ भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं से अंडिये गडबंधन के प्रत्याशी अर्विन राजपर को प्रचंड बहुमत से जीत दिलाने की अपील की ब्रजेस पाठक के कहने के बाद अर्विन राजपर नीचे जुक कर वहां मौजूदा लोग से माफी मांगी India 24 and 267 Live TV के लिए Bureau 4 अर्विन राजबंधन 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 राजबंधन